दोस्तों क्या भी कम कीमत में एक बड़ा RAM पना स्मार्टफोन लेना चाहते हैं जिसका RAM quantity काफी ज्यादा हो तो इस वीडियो को पूरा देखते रहे हैं Hello guys, welcome to our creative tech जानकार YouTube channel तो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और मेरे वीडियो को enjoy करते होंगे जोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक बहद ही खास स्मार्टफोन का review करने वाले हैं जिसका price भी काफी आपको कम मिलेगा और उसका RAM quality काफी ज्यादा है मतलब कि इसमें आपको काफी 12 RAM size मिलने वाला है इस वीडियो को पुरा देखते रहेगा दूस्तों के साथ सेर करिया तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं वो ने चीनी बाजार में OPPO A2 स्मार्टफोन को लांच कर दिया है नाया KOPO A-Series स्मार्टफोन में आपको Mediatek Dimensity 6020 Processor से लैस होगा इस फोन में आपको 6.72 इंचिस का LTPS LCD डिस्पले दिया गया है जिसका refresh rate 90 अर्ज जा है इस फोन में आपको 50 MP का primary camera से लैस है बैटरे के लिए इसमें आपको 50 MP की बैटरे मिलता है जो की 32W Fast Charging को सपोर्ट करता है तो चलिए दोस्तों इसको हम डिटेल में रिवियो करता है बिना किसी पक्वास के और अगर आपको वीडियो में अच्छा लगए तो 10 लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम इसकी कीमत के बारे में जानेंगे और launch date को जानने वाले हैं दोस्तों अगर आम इसकी कीमत की बात करें तो OPPO A2 के 12GB RAM प्लस 256 जिव स्टोरेज वेरियंट की बात करें तिसका जो कीमत है यहनी यूनान में 1699 लगवग 17,000 रुपे में आपको मिल जाएगा वहीं पे अगर आप पीसे 12GB RAM प्लस 512GB स्टोरेज वेरियंट के साथ जाते हैं इसका जो कीमत होगा 1799 यूनान मतलब के आपको 20,000 रुपे में मिल जाएगा यह फोन बिक्री के लिए चीन में उपलब दे इसके color option की बात करें दोस्तों इस map को आइस, रिस्टल, वाइलेट, जिंगाई, ब्लेक और किमरेल्ड इन color option में launch किया जाएगा दोस्तों क्या भी नॉम्बर के upcoming smartphone को देखना चाते हैं आई बटन और वीडियो के description में link के देदूगा इस वीडियो को देखने के बात वीडियो को जिरूर देखिएगा चलिए दोस्तों हम इसके launch date की बात कर देते हैं वोपो A2 launch date की बात करें तो यहाँ दोस्तों बारत में 13 नॉम्बर को launch हुआ है चलिए दोस्तों अब हम इसके full specification को बता देते हैं वोपो A2 में आपको 6.72 इंचिस का full HD plus 80 PS LCD screen दिया गया है जिसका resolution 1080 उने 2400 pixel है और refresh rate की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको 90 Hz का refresh rate मिलता है यह डिस्प्ले 390 PPI pixel density की साथ आता है इसमें 680 nits का peak brightness आपको मिल देगा 21.4 screen to body ratio है और इसके साथ आपको 180 Hz का touch sampling rate मिलता है इस phone में इस phone में आपको 12 GB LPDDR 4X RAM दिया गया है वाई पे virtual RAM feature का भी आप इस phone में इस्तिमाल कर सकते हैं जो कि 24 GB तक आप virtual RAM का इस्तिमाल कर सकते हैं जो कि काफी ज़्यादा है दोस्तों यही नहीं अभी और सुनिये इस headset में आपको 512 GB तक UFS 2.2 storage से last मिलता है दोस्तों क्या भी एक सबसे बड़ा storage वाला smartphone लेना चाहते हैं जिसका storage काफी ज़्यादा हो वाई बटन और वीडियो के description में लिंक दे दूँगा उस पीडियो को ज़रूर देखते हैं प्रेले अब हम इस phone के camera features को आपको बता देते हैं camera की बात करें दोस्तों तो GoPro A2 की rear map को F by 1.8 aperture के साथ 50 megapixel का primary camera मिलता है और F by 2.4 aperture lens के साथ 2 megapixel का ultra wide camera मिलता है selfie और वीडियो कॉलिंग के लिए दोस्तों इस map F by 2.0 aperture के साथ 8 megapixel का selfie camera मिलता है connectivity options की बात करें ती इस phone में आपको Wi-Fi Bluetooth, USB 2.0, 3.5 mm audio jack, USB Type-C port, GPS और 8 GPS जैसे features सामिल है इस phone में आपको accelerometer, ambient line sensor, geomagnetic sensor, gravity sensor और proximity sensor जैसे अन्य features मिलता है security के लिए दोस्तों इस phone में आपको side mounted finger print मिल दाता है अगर आपने अवे तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर subscribe करेंगा दोस्तों नीचे subscribe का बटन है उसे जरूर दवाईएगा बैटरी की बात करें तो इस phone में आपको 5000 इमिज की बैटरी मिलता है जो की 33W सूपर वाक फास्ट चार्जिंग को सपूर्ट करता है इसका लंबाई आपको 155.6 मिलिमेटर चौराय आपको 76 मिलिमेटर और मोटाय 7.9 मिलिमेटर है वजिन की बात करें जो वजिन 193 गराम में आपको मिल जाता है तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा अगर आप इस phone को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के वीडियो अच्छा लगा फिलिस कमेंट में में जरूर बताईएगा थैंक्यों